हेलो जी, नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम, केम छो, कैसे हैं आप सब लोग? मैं हूं आपकी अपनी प्यारी सी ममता सचदेवा, एक बार फिर से आप सबके साथ में। और आजकल मेरी सारी की सारी वीडियोस ना एविएशन से भी हट गई हैं और मेरी मेजोरिटी वीडियोस आ रही हैं फैशन के ऊपर, जिसमें कपड़े हो गए, मेकअप हो गया और शॉपिंग हो गई। लेकिन आज की वीडियो में आपने टॉपिक तो पढ़ ही लिया होगा, आप लोग डेफिनेटली पढ़ के वीडियो पे क्लिक करते हो ना कि किसके बारे में वीडियो बन रही है। तो आज वीडियो बनने वाली है एक ऐसी चीज पे जो Thursday को India में हुई और उसकी खबर पढ़ के मेरा सीना चौड़ा हो गया, मुझे बहुत खुशी हुई because मैं दुबई में रहती हूँ। I know कि I am not living in India, but फिर भी मैं कहीं और मूव नहीं करती, मैं यहीं रहना पसंद करती हूँ क्योंकि मैं भाग भाग के India जाती हूँ। एवरी टू टू थ्री मंथ्स मैं India में ही होती हूँ, मेरे चार से पांच ट्रिप रहते हैं। So I am a really proud Indian और मुझे जब भी India कुछ अचीव करता है, कुछ अच्छा हासिल करता है, तो मुझे बहुत अच्छा फील होता है। इससे पहले कि मैं और ज्यादा आपको इसके बारे में बताऊं, ये एक छोटी सी वीडियो आपके लिए मैंने प्रिपेयर की है, वन मिनट थर्टी सेकेंड्स के करीब की वीडियो है, उसको पहले आप देखो, फिर इसके ऊपर हम बात करते हैं।
Agni-1 ballistic missile का सफल परीक्षण India में हो चुका है और इसकी खबर हम सब तक पहुंच चुकी है। India रक्षा क्षेत्र में खुद को और भी मजबूत बनाने की कोशिश कर रहा है और अत्याधुनिक हथियार खरीदने के साथ-साथ मिसाइलों का भी परीक्षण किया जा रहा है। अभी भारत के हाथ एक और सफलता लगी है। डीआरडीओ ने Agni-1 missile का सफल परीक्षण किया है। ये परीक्षण टेस्ट Odisha तट पर बंगाल की खाड़ी में अब्दुल कलाम द्वीप से किया गया है। Agni-1 missile सतह से सतह मार करने वाले परमाणु हथियार ले जाने में भी सक्षम है। ये पिन पॉइंट सटीकता के साथ लक्ष्य को भेद सकती हैं। मिसाइलें विशेष नेविगेशन सिस्टम से लेंस हैं। इस Missile की मारक क्षमता 900 किलोमीटर तक की है। एकमात्र ठोस इंजन आधारित Missile है। 1000 केजी भार के परमाणु ले जाने में सक्षम है। 15 मीटर लंबी और 12 टन वजन की Missile है ये। पहला परीक्षण इसका 25 जनवरी 2002 को हुआ था और Missile भारतीय सेना के स्ट्रेटेजिक कमांड फोर्स के तहत आती है। इससे पहले भी कम दूरी तक मार करने वाली परमाणु सक्षम ballistic missiles SRBM Agni-1 से लेकर Agni-5 तक मिसाइलों का परीक्षण हो चुका है। इस तरह की खबर मैं सुनती हूं तो मुझे बहुत खुशी होती है। आपको कैसा फील हुआ मुझे कमेंट्स में बताना मत भूलिएगा।
आप कहेंगे ममता जी ये मेकअप से मिसाइलों के ऊपर आपने कब बात करनी शुरू कर दी? मेकअप से मिसाइलों के ऊपर बात तो मैं तब से करना चाहती थी जब से मैंने हमारे देश में बहुत सारे अच्छे चेंजेस होते देखे हैं। मी बीइंग एन इंडियन, मैं जानती हूँ बहुत सारे साल पहले मैंने India छोड़ दिया था। मैं दुबई में रहती हूँ, यहीं पे मेरे हस्बैंड जॉब करते हैं, मेरा बेटा यहीं पे पढ़ता है, मैं खुद भी यहीं रहती हूँ। लेकिन आपने एक चीज शायद नोटिस नहीं की, मैंने कभी दुबई छोड़ के किसी और कंट्री में रहने का क्यों नहीं सोचा, क्योंकि मुझे अपने देश से बहुत प्यार है और मैं India बार बार वापस जाती हूँ। हर दो से तीन महीने में India अपनी फैमिली के पास होती हूँ। लोगों से मिलना, वहां गलियों में घूमना, लोगों से बातचीत करना और कहीं ना कहीं अपने कल्चर और चीजों से जुड़े रहना मेरा एक शौक है।
जाहिर सी बात है कि अगर मैं अपने कल्चर, ट्रेडिशंस, अपने लोगों से, अपने देश से इतना जुड़ी हुई हूँ और आज तक देखिए इतने साल बाहर रहने के बाद भी मैं प्रॉपर हिंदी में, प्रॉपर पंजाबी में, अपनी लैंग्वेज में बात करना प्रेफर करती हूँ, which makes me really proud Indian. और मुझे और भी ज्यादा लगता है मेरे कंधे चौड़े हो जाते हैं जब भी मैं ऐसी कोई खबर सुनती हूँ कि हम भी बहुत जो हमारे आसपास के देश हैं जो हमें कभी भी अटैक कर सकते हैं, हमारे दुश्मन देश हैं, उनसे बचने के लिए हम मिसाइलें खुद बना रहे हैं और बना ही नहीं रहे, हम ये सारी चीजें बना के दूसरे देशों को आने वाले टाइम में बेच सकते हैं, जिससे हम सेल्फ डिपेंडेंट बनते हैं एंड डेफिनेटली हमें किसी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रहना पड़ेगा इन सब चीजों के लिए। बाकी definitely I have to highlight make in India के तहत जो चीजें हम अपनी इंडिया में ही बनाई जा रहे हैं उससे हमारे देश में रोजगार बढ़ेगा, लोगों को जॉब्स मिलेंगी और डेफिनेटली फॉरेन से भी बहुत सारी इन्वेस्टमेंट हमारी तरफ आएगी, जिससे कि हमारी इकोनॉमी और भी स्ट्रांग हो जाएगी। बाकी बहुत सारे लोगों को इस बात का नहीं पता होगा कि the most powerful intercontinental ballistic missile किसके पास है। कैन यू गेस इट? ये हमारे एक ऐसे नेबर कंट्री के पास है जो हमारा दुश्मन है, जो हमारे फ्रेंड्स नहीं है, और उसका नाम है China. तो China के पास मोस्ट पावरफुल Missile है, तो वो हमारे पड़ोस में ही है, कल को कुछ भी हो सकता है। तो मेरे ख्याल से बीइंग एन इंडियन मेरे लिए तो ये बहुत ही प्राउड की बात है कि हमने भी Agni-1 ballistic missile का जो टेस्ट किया है और उसमें सक्सेस पाई है, तो ये मेरे लिए बहुत ही अमेजिंग अमेजिंग न्यूज है। पहले वो भी एक टाइम होता था जब मैं फ्लाइट करती थी और बहुत सारे लोग India का नाम सुन के आंखें रोल करते थे, इतनी ज्यादा रिस्पेक्ट हमें नहीं मिलती थी being an Indian, to be very very honest. लेकिन अभी कुछ टाइम से कुछ एक चेंजेस ऐसे हुए हैं जिसके चलते कि India को पूरी दुनिया में रिकॉग्नाइज किया जा रहा है, पूरी दुनिया इंडियंस के ऊपर प्राउड फील कर रही है। और प्राउड के साथ साथ आपको पता है जेलसी भी आती है, बहुत सारी कंट्रीज हम पे नजर भी रखती हैं और हमारे मूवमेंट्स को देखती हैं कि भाई हम क्या कर रहे हैं। पर हम तो खास है भाई, हम इंडियंस हैं, हम हमेशा लोगों से डरने वालों में से नहीं है, हम आगे बढ़ने वालों में से हैं। हाँ, हम गलतियां करते हैं लेकिन उन गलतियों से सीखते हैं और आगे भी बढ़ते हैं। तो आज के इस Proud Moment में आपको शामिल करके मुझे बहुत अच्छा लगा। आज का वीडियो बहुत ही स्पेशल था मेरे लिए। आपको कैसा लगा है मुझे बताना मत भूलिएगा। मैं ममता सचदेवा ले रही हूं आपसे विदा। और हाँ, विदा लेने से पहले ये भी आपसे पूछना चाहूंगी कि अगर ऐसे वीडियोस आप मेरे, अ, थ्रू देखना चाहते हैं जिससे मैं अपने व्यूज आपके साथ शेयर करूं हमारी कंट्री के बारे में, चीजों के बारे में, तो मुझे कमेंट्स में बताइएगा और हम इसको भी आने वाले टाइम में साथ में ही कवर करेंगे। Good bye for now and I love you guys all.